Hello, good morning all of the students. मैं MANOJ POONIA, UNIQUE SENIOR SECONDARY SCHOOL SIKAR के ऑनलाइन क्लासेज प्लेटफॉर्म पर आपका मोस्ट वेलकम। लास्ट वीडियो में हमने हॉर्नबिल का जो चैप्टर फर्स्ट है उसके वीडियोस देखे थे। इसी क्रम में हम हॉर्नबिल का सेकंड चैप्टर जिसका नाम है we are not afraid to die if we can all be together. हम मरने से नहीं डरते यदि हम सब एक साथ हैं। तो देखिए जैसा टाइटल है चैप्टर का कि we are not afraid to die if we can all be together, हम मरने से नहीं डरते यदि हम सब साथ हो तो। तो देखिए इस चैप्टर में एक समुद्री यात्रा की कहानी है जो इसका राइटर है Gordon Cook and Alan East. जो एक समुद्री यात्रा है जो काफ़ी जोखिम भरी है, उसमें स्वयं राइटर और उसकी वाइफ और उसकी एक पुत्री है और एक पुत्र है जोनाथन नाम का। तो ये सब समुद्र की यात्रा पे जाते हैं, पूरे वर्ल्ड में चक्कर लगाना चाहते हैं। तो देखिए किस प्रकार उनको किन किन डेंजर्स का सामना करना पड़ता है। और ये जो स्टेटमेंट है कि हम मरने से नहीं डरते, ये उनके जो चिल्ड्रेन हैं उन्होंने उनके लिए ये बातें कही थी। इतना भयानक तूफान का सामना करने के बाद भी उनके बच्चे हैं वो डरे नहीं, अपने माता-पिता का हौसला उन्होंने टूटने नहीं दिया। तो देखिए Gordon Cook and Alan East क्या लिखता है, notice these expression in the text. इस टेक्स्ट में यानी इस चैप्टर के अंदर जो एक्सप्रेशंस किए गए हैं, जो व्यक्त किए गए हैं, उनमें ध्यान देने वाले जो बिंदु हैं, पॉइंट हैं, infer their meaning from the context, कि इस संदर्भ में उनका क्या अर्थ निकलेगा, वो इसमें कुछ विशेष बिंदु हैं। जैसे पहला दिया honing our seafaring skills. Honing means होता है तीक्ष्ण करना, होनिंग मीन्स तीक्ष्ण करना, निखारना। तो जो भी उनके पास स्किल है उनकी, सी फेयरिंग का मतलब सी यानी समुद्र, फेयरिंग मानी चक्कर लगाना, दो शब्दों से मिलकर बना है सी फेयरिंग्स। तो जो समुद्र का चक्कर लगाने की जो स्किल्स होती है, कला होती है, उसको उन्होंने निखारा।
तीक्ष्ण किया अपनी कला को। ये एक बिंदु है। दूसरा है pin pricks in the vast ocean, इतने विशाल महासागर में जो पिन प्रिक्स है, एक सुई की नोक जैसा ढूँढने के समान एक द्वीप है वहाँ पर, उसको उन्होंने तलाश किया। ओमिनियस साइलेंस, और एक अपशकुन भयानक छाई रहती है समुद्र में शांति। ए टजल्ड हेड, यानी उनका सर है वो टकरा जाता है स्टेयरिंग से। और मे डेज कॉल्स, और यानी अपने जो मे डे हैं, जो बुरे दिन हैं, वो उनके वहाँ पर शुरू होते हैं। तो देखिए किस प्रकार उन्होंने अपनी यात्रा शुरू की। लाइन टू लाइन हम पूरे चैप्टर को एक्सप्लेन करेंगे। हार्ड वर्ड है वो आप लिखते जाइए। In July 1976 my wife Mary, मेरी पत्नी मैरी, सन जोनाथन जो सिक्स ईयर का है, और डॉटर सुजैन जो सेवन ईयर्स की है। तो यानी उन्नीस सौ छिहत्तर में जुलाई के महीने में मेरी मेरी पत्नी और पुत्र जोनाथन जिसकी आयु छः वर्ष है और पुत्री सुजैन जिसकी आयु सात वर्ष है। And I set sail from Plymouth, मैं और स्वयं इंग्लैंड के प्लेमाउथ से जो duplicate of the round the world voyage made, तो मैं स्वयं इंग्लैंड के प्लाईमाउथ से जहाज में रवाना हुआ। तो यानी प्लाईमाउथ जो एक इंग्लैंड में जगह है वहाँ से ये रवाना होता है। और डुप्लीकेट मीन्स लिख लेना दोहराना, डुप्लीकेट मीन्स दोहराना। The round the world voyage, round the world voyage का मतलब समुद्र के पूरे विश्व का समुद्री यात्रा से चक्कर लगाना, जो 200 year earlier by captain James Cook, जैसा कि 200 वर्ष पूर्व कैप्टन जेम्स कुक द्वारा दुनिया के चारों ओर चक्कर लगाया गया था, ताकि मैं उसको फिर से दोहरा सकूँ ज्यों का त्यों। तो देखिए हार्ड वर्ड है वो साथ में लिखते जाइए। प्लेमाउथ इंग्लैंड में जगह है जहाँ से वो डुप्लीकेट करने के लिए रवाना हुआ। डुप्लीकेट मानी दोहरानी है उसे, राउंड द वर्ल्ड वॉयज, पूरे विश्व की समुद्री यात्रा का चक्कर लगाना है, जो 200 वर्ष पहले कैप्टन जेम्स कुक ने किया था। तो यानी ज्यों का त्यों वो दोहराना चाहता है, उसकी बराबरी करना चाहता है। For the longest time Mary and I a thirty seven year old businessman, तो लंबे समय से मेरी तथा मैंने, जो सैंतीस वर्षीय मैं खुद व्यापारी हूँ, had dreamed of sailing in the wake of the famous explorer and for the past sixteen years we had spent all our leisure time honing our seafaring skill in the British waters. तो हनिंग our सेफरिंग स्किल है, ये नोटिस करने वाली बात है। उन्होंने जो चक्कर लगाने के लिए समुद्र की जो यात्रा थी उसमें अपनी कला को निखारा। अब देखिए कंप्लीट लाइन का मीनिंग। मैरी और मैं, जो सैंतीस वर्ष का मैं एक व्यापारी हूँ, हैड ड्रीम्ड, हमारा एक सपना था कि sailing in the wake of the famous explorer, कि उस प्रसिद्ध खोजकर्ता के रूप में जो एक प्रसिद्ध खोजकर्ता है जो समुद्री यात्रा को खोजता है, तो उस हिसाब से मैं चक्कर लगाना चाहता था समुद्र का। तो नेक्स्ट देखिए इसमें आगे, for the past sixteen year, और पिछले सोलह साल से हमने अपना समस्त खाली समय अपनी समुद्री यात्रा संबंधी कलाओं को निखारने में बिताया, और ऐसा हमने जो ब्रिटिश समुद्र पर किया था। तो ब्रिटिश वाटर्स, वाटर्स मीन जरूर लिख लेना यहाँ पर, यहाँ पानी नहीं है, ब्रिटिश का अर्थ है जो समुद्री यात्रा है या समुद्र है। तो पिछले सोलह साल से हमने स्पेंड किया, स्पेंड माने बिताना, लेजर टाइम माने खाली समय, और हनिंग our सेफरिंग स्किल मानी अपनी तैरने की जो कला है उसको हमने काफ़ी निखारा। सोलह साल से हम इसी अभ्यास में लगे हुए थे जो ब्रिटिश समुद्र किनारे पर है। नेक्स्ट इसी क्रम में देखिए, our boat wave walker, हमारी जो नाव है जिसका नाम है वेव वॉकर, एक ट्वेंटी थ्री मीटर, जो ट्वेंटी थ्री मीटर तो लंबी है, thirty ton wooden hulled beauty, और तीस टन वजन की सुंदर लकड़ी से बनी हुई है। Had been, had been professionally built, जिसको हमने बिल्कुल यानी सुंदर रचना के आधार पर कुशलता से बनाया गया था एक व्यवसायिक तौर पर। And we had spent month fitting it out and testing it in roughest weather we could find, और हमने इसे बनाने एवं बुरे से बुरे मौसम में इसे जांचने में महीनों लगाए थे जो हमें मिल सकता था। मिल सकता था क्या? जो समुद्र है उसमें खराब से खराब मौसम भी हमें मिल जाए।
तो भी हम उसका सामना कर सकें। इस हिसाब से हमने कई महीनों से जहाज़ की फिटिंग की थी और उसका टेस्ट माने उसकी परीक्षा जांच परख की थी। टेस्टिंग मीन्स जांच परख। और वी कुड फाइंड मानी कितना भी भयानक है मौसम हमें खराब से खराब रफेस्ट सुपरलेटिव डिग्री यूज हुई है, वेदर मीन्स मौसम। नेक्स्ट देखिए इसी क्रम में, the first leg of our planned three years. तो हमारी जो सुनियोजित तीन वर्ष की योजना थी, जो हम एक लाख पचास हजार किलोमीटर जर्नी पास्ड प्लीजेंट्री, तो एक लाख पाँच हजार किलोमीटर लंबी यात्रा का प्रथम चरम चरण है वो आराम से हमने संपन्न किया। यानी फर्स्ट लेग जो पहली यात्रा थी, हमारा पहला चरण था, उसमें जो योजना थी वो थ्री इयर्स में हमने एक लाख पाँच हजार किलोमीटर जर्नी पास्ड प्लीजेंट्री मानी आराम पूर्वक की थी। As we sailed down the west coast of Africa to Cape Town, जब हम अफ्रीका के पश्चिमी किनारे के साथ साथ केप टाउन नामक स्थान पर जा पहुंचे, तो we sailed down, sail down का मतलब चलते हुए वेस्ट कोस्ट में यानी पश्चिमी तट पर पहुंच गए। कहाँ पर? केप टाउन पर। देयर बिफोर हेडिंग ईस्ट, और वहाँ पूर्व की ओर रवाना होने से पहले we took on two crewman, हमने दो जहाज संचालक अपने साथ लिए। तो देयर बिफोर हेडिंग ईस्ट यानी पूर्वी की पूर्वी की तरफ, पूर्व दिशा में आगे बढ़ने से पहले हमने दो क्रूमैन लिए। क्रूमैन्स लिख सकते हो, कर्मचारी। एक तो अमेरिकन है जिसका नाम है लैरी वीजल, एंड एक है स्विस यानी स्वीडन का Herb Segler. To help us tackle, जो हमारी मदद करेंगे, यानी अमेरिका का लारी वीजल और स्विट्जरलैंड का जो हर्ब सीजलर है, जो हमारी मदद करेंगे tackle one of the world roughest sea, दुनिया में सर्वाधिक तूफानी समुद्रों में से एक कोई भी आ जाए उसे निपटने के लिए द साउदर्न इंडियन ओशियन, यानी अपने साथ ले लिए। ये था दक्षिणी हिंद महासागर। तो दक्षिणी हिंद महासागर जहाँ विश्व का सबसे खराब मौसम पाया जाता है, रफेस्ट सी माना जाता है ये। रफेस्ट सी मानी दुनिया का सबसे खराब समुद्र, और टैकल का मतलब वो हमारा साथ देंगे, हमारी मदद करेंगे। टैकल मीन्स निपटना, साथ देना, संभालना।
On our second day out of Cape Town, Cape Town से रवाना होने के दूसरे दिन, on our second day out of Cape Town, तो केप टाउन से रवाना होने के दूसरे दिन, we began to encounter strong gales, हमारा सामने होने लगा तेज हवाओं से। स्ट्रॉन्ग गेल्स मीन्स लिख लेना तेज हवाएं, और इनकाउंटर का मतलब सामना होना, बिगन मानी शुरू हो गया। तो केप टाउन से रवाना होने के दूसरे दिन ही हमारा सामना तेज हवाओं से हुआ। For the next few weeks, और अगले कुछ सप्ताहों तक, they blowing they blew continuously, लगातार ये बढ़ती रही। यानी कॉन्टिन्यूसली मानी लगातार, ब्लू मानी बहना, तो ये तेज हवाएं हैं, ये लगातार कुछ सप्ताहों तक लगातार बहती रही। ब्लू मीन्स बहना होता है। Gales did not worry me, इन हवाओं से मुझे चिंता नहीं हुई। वरी मानी चिंता। तेज हवाएं चलती रही, लेकिन जहाज को इतने सोलह वर्षों में उन्होंने इतना मजबूत बनाया था और हर मौसम में अपने जहाज का टेस्ट किया था कि ख़राब से ख़राब मौसम भी आ जाए तो जहाज से हम उसका सामना कर सकते हैं, इसलिए इनसे मुझे कोई चिंता नहीं हुई। But the size of the waves was alarming. Waves means लिख लेना लहरें, और साइज मानी उनका आकार, अलार्मिंग मानी चेतावनी देने वाली। लेकिन लहरों का जो आकार था वो बहुत ही भयानक था, चेतावनी देने वाला था। अप टू फिफ्टीन मीटर्स, लगभग पंद्रह metre, as high as our main mast, और पंद्रह मीटर उतना था जितना हमारा मुख्य जहाज था। तो मुख्य जहाज का जो मुख्य मस्तूल होता है उतनी ऊंची ये लहरें उठ रही थी। मस्तूल जहाज का एक सामने का जो हिस्सा होता है जो हवाओं या लहरों को टकराने से रोकता है। तो ये काफ़ी भयानक लहरें थी, फिफ्टीन मीटर्स तक हाइट में बढ़ रही थी और हाई मानी ऊंची, इतनी ऊंची थी जहाँ मेन मस्त था, मुख्य मस्तूल था हमारे जहाज का। नेक्स्ट देखिए, दिसंबर ट्वेंटी फाइव फाउंड अस तीन हज़ार पाँच सौ kilometre east of a Cape Town. पच्चीस दिसंबर को हम केप टाउन से पैंतीस सौ किलोमीटर दूर पहुंच चुके थे। तो ट्वेंटी फाइव दिसंबर को हम केप टाउन से पूर्वी दिशा में तीन हज़ार पाँच सौ किलोमीटर दूर थे। Despite strenuous weather we had a wonderful holiday complete with a Christmas tree.
बेरहम अत्याचारी मौसम के बावजूद हमने शानदार छुट्टियाँ बिताई जिसमें क्रिसमस ट्री का भी समावेश कर लिया। डिस्पाइट मीन्स लिख लेना के बावजूद, एस्ट्रोनियस वेदर मीन्स लिख लेना खतरनाक मौसम, बेरहम अत्याचारी मौसम। और वंडरफुली हॉलीडे का मतलब आश्चर्यजनक रूप से हमने अपनी हॉलीडे मीन छुट्टियाँ कंप्लीट की जिसमें क्रिसमस के ट्री है उसको भी हमने शामिल कर लिया। New Year's Day saw no improvement in the weather. नव वर्ष के दिन भी मौसम में कोई सुधार नहीं हुआ। New Year's Day saw no improvement in weather but we reasoned that it had to change soon. लेकिन हमने अपनी तर्क बुद्धि से सोचा। रीजन्ड मीन्स होता है तर्क बुद्धि से सोचना, विचार विमर्श करना, कि हैड टू चेंज सून, कि शीघ्र ही मौसम में बदलाव होगा। एंड it did change, और बदलाव हुआ भी, लेकिन फॉर the worse, लेकिन बुरे के लिए हुआ। वर्स मीन्स बुरा। तो हमने सोचा जरूर था कि नव वर्ष में मौसम में चेंज होगा, चेंज हुआ भी, लेकिन अच्छे के लिए नहीं, बुरे के लिए। नेक्स्ट देखिए, एट डॉन ऑन जनवरी दो the waves were gigantic, यानी दो जनवरी को सुबह जब हम पहुँचे वहाँ पर तो जाइगेंटिक, तो दो जनवरी को वेव्स हैं, लहरें हैं, वो बहुत ही जाइगेंटिक थी। जाइगेंटिक मीन्स लिख लेना बहुत बड़ी, विशाल, वेव्स मानी लहरें। तो दो जनवरी को लहरें हैं वो काफ़ी बड़ी हो गई, दैत्य आकार की हो गई। We were sailing with only a small storm jib, हमारे केवल एक छोटा सा बादबान जहाज के अग्रभाग पर लगा था। तो वी आर सेलिंग विद, कि हम आगे बढ़ रहे थे, लेकिन जो स्मॉल स्टॉर्म जिब है यानी एक छोटा सा बादबान जहाज के अग्रभाग पे लगा था, वर स्टिल मेकिंग एट नॉट, और अभी भी आठ नॉट की गति से हवा चल रही थी। ये जो एट नॉट दिया है ये हवा को नापने की इकाई का नाम है, और स्मॉल स्टॉर्म जिब यानी एक छोटा सा बादबान जो जहाज के आगे के हिस्से पर लगा रहता है, वो उससे हम गति देख रहे थे हवा की कि एट नॉट है। As the ship rose to the top of each wave, जब जहाज पर प्रत्येक लहर की चोट होती तो चोटी पर जहाज चढ़ जाता, यानी ज्यों ही समुद्र में लहर आती, लहर के साथ जहाज भी ऊपर उठता समुद्र में। We could see endless enormous sea rolling toward us. और लहर की चोटी पर जब जहाज चढ़ जाता तो हम देख सकते थे कि विशाल लहरें हमारी ओर लुढ़क रही हैं। ऐसे लग रहा था जैसे पूरा समुद्र है वो हमारी तरफ आ रहा है। तो इनॉर्मस मानी अनंत रूप से, सीज मानी समुद्र, एंडलेस मानी जिसका कोई अंत नहीं हो, रोलिंग टुवर्ड्स का मतलब जैसे हमारी तरफ बढ़ता हुआ आ रहा है। नेक्स्ट देखिए, and the screaming of the wind and spray was painful to the ears. तो जब प्रत्येक लहर के ऊपर जहाज ऊपर उड़ जाता था तो हवा में फुहारों की जो चीखना है कानों के लिए कष्टदायक था। स्क्रीमिंग मानी चीखना, विंड मानी हवा और स्प्रे मानी जो पानी की फुहार होती है। मीनिंग लिख लेना, स्प्रे मानी पानी की फुहार, विंड मानी हवा, स्क्रीम मानी चीखना और पेनफुल मानी कष्टदायी, ईयर मीन्स कान। तो देखिए अब इजी लैंग्वेज में, हवा तथा फुहारों का जो चीखना है वो कानों के लिए कष्टदायी था। We drop the storm jib, जो नाव को धीमा करने के लिए बादबान को नीचे किया जाता वो हमने नीचे किया। We drop the storm jib, यानी स्टॉर्म जिब वो होती है जो जहाज की गति को कंट्रोल करे, उसको हमने नीचे किया। Lashed a heavy mooring rope in a loop across the stern, तो बादबान को नीचे कर दिया और एक भारी रस्सी को फंदे के रूप में जहाज के पिछले हिस्से के आर पार बांध दिया। तो मूरिंग रोप मानी होता है एक रस्सी, जो लूप मानी फंदा बनाया, अक्रॉस the stern का मतलब जहाज के आर पार हमने उसको बांध दिया। तो मूरिंग रोप का मीन्स लिख लेना, जहाज को रोकने हेतु बांधने का रस्सा होता है, और स्टर्न मानी जहाज का पिछला हिस्सा, लूप मानी फंदा। तो इसको हमने जहाज की गति को धीमा करने के लिए रस्सा है वो बांध दिया। Then we doubled lached everything, फिर हमने प्रत्येक जो वस्तु थी उसको मजबूती से बांध दिया। We doubled lached everything and went our life raft drill, और तैरने वाली नौकाओं में प्रवेश किया। अटैच्ड लाइफ लाइंस, रस्सों से इन्हें बांध दिया।
And donned oil skins and life jacket. Donned oil skins means लिख लेना जलरोधी, और लाइफ जैकेट्स का मतलब जीवन रक्षक जैकेट है। एंड वेटेड, और फिर हम इंतज़ार करने लगे। वेटेड मानी इंतज़ार करना। ऑयल स्किन जो जलरोधी होती है, लाइफ जैकेट यानी जीवन रक्षक जैकेट होती है। तो हम इंतज़ार करने लगे अब आने वाले तूफान का। अपनी रस्सियाँ प्रत्येक सामान को डबल बांध दिया। तो फर्स्ट इंडिकेशन, जो आने वाला विनाशक था हमारा, इंडिकेशन मानी जो संकेत था, मीन्स लिख लेना संकेत। Of impending disaster came at about six P M. तो जो पहला संकेत मिला हमें, विनाश का प्रथम संकेत या तूफान का संकेत, वो लगभग शाम को छः बजे के करीब आया। विद एन ओमिनियस साइलेंस, ये एक अनिष्ट सूचक शांति छा गई। ये नोटिस करने वाला पॉइंट था। ओमिनियस साइलेंस, अनिष्ट शांति छा गई। द विंड ड्रॉप्ड, हवा थम गई। ड्रॉप्ड का मीन्स लिख लेना यहाँ पर थम जाना, और विंड मीन्स आ चुका है पहले भी चैप्टर में, हवा, हवा थम गई। The sky immediately grew dark, आकाश में तुरंत अंधेरा छा गया। इमीडिएटली यानी तुरंत, ग्रू डार्क मीन्स छा गया अंधेरा। Then came a growing roar and an enormous cloud toward aft of the ship. तो देखिए अंधेरा छा गया, फिर एक बढ़ती हुई गर्जना आई। ग्रोइंग रोर, रोर मीन्स गर्जना, ग्रोइंग मानी बढ़ती हुई, मीन्स लिख लेना। तो ठीक तभी एक बढ़ती हुई गर्जना आई। एंड इनॉर्मस क्लाउड टुवर्ड्स, और एक विशाल बादल जहाज के पीछे की ओर से निकट ही आकर छा गया। क्लाउड टुवर्ड, क्लाउड मीन्स बादल, टुवर्ड मानी एक बिल्कुल ऊंचाई पर आकर बादल छा गया। एफ्ट ऑफ द सी यानी जहाज के पीछे की ओर। विद हॉरर, और हम भयानक रूप से डर गए।
तो हमें भय के साथ महसूस होने लगा। आई रियलाइज्ड, रियलाइज्ड मानी महसूस हुआ कि it was not a cloud, कि ये कोई बादल नहीं है। विद हॉरर मानी डर लगा। पहले तो हमने सोचा जहाज के पीछे की तरफ जो काला काला आ रहा है वो एक बहुत बड़ा क्लाउड होगा, लेकिन रियलाइज्ड हुआ कि it was not a cloud, ये बादल तो नहीं है, बट ए वेव लाइक, ये बल्कि एक लहर है, like no other I had ever seen, लेकिन ये लहर वैसी नहीं है जैसी हमने अब तक देखी है। जैसी अब तक हमने लहर देखी है वैसी लहर नहीं थी, बल्कि एक ऐसी लहर थी जिसको मैंने कभी देखा ही नहीं था। इट अपीयर्ड परफेक्टली वर्टिकल, ये पूर्णतः लंबवत सीधी खड़ी हो गई। वर्टिकल मीन्स बिल्कुल नब्बे डिग्री में लंबवत, और परफेक्टली मानी पूर्ण रूप से लंबवत, और अपीयर्ड मानी प्रकट हुई। And almost twice the height of the, और लगभग दोगुनी लंबी थी ये बाकी जो लहरें आई उनसे, जो अदर वेव्स आई थी पहले उनसे डबल थी ये। With a frightful breaking a crest, तो दोगुनी ऊँची थी, इसकी डरावनी चोटी टूट कर गिर रही थी। Frightful breaking crest, crest means लिख लेना चोटी, फ्राइटफुल मानी भयानक और ब्रेकिंग मानी टूट कर। ऐसे लग रहा था जैसे कि इसकी डरावनी चोटी है वो टूट कर गिर रही है जहाज के ऊपर। The roar increased to the thunder, लहर की गर्जना अब बढ़कर गड़गड़ाहट में बन गई। थंडर मीन्स होता है बादलों की जैसे गर्जन होती है, इंक्रीज्ड मीन्स बढ़ जाना, रोर माने उसकी दहाड़ गर्जना। तो जो लहर थी जो बाकी लहरों से डबल हाइट की थी, उसकी जो गर्जना है वो बढ़ गई और वो बढ़कर गड़गड़ाहट में बदल गई। As the stern moved up the face to the of the waves, और जहाज का पिछला हिस्सा लहर के सामने आ गया। स्टर्न मानी जहाज का पिछला हिस्सा, moved up the face of, face of का मतलब यहाँ होगा सामना करना, और वेव मानी लहरें। तो जहाज का पिछला हिस्सा लहर के सामने जा पहुँचा। एंड फॉर ए मोमेंट, और एक ही पल में, I thought, मैंने सोचा, we might ride over it, मैंने सोचा कि हम इस लहर के ऊपर से गुजर जाएँगे।
तो एक ही क्षण के लिए मैंने सोचा कि हम इस लहर के ऊपर से गुजर जाएँगे। Might ride over it, ride over it means लिख लेना ऊपर से गुजर जाना। But then a tremendous explosion shook the deck, लेकिन किंतु तभी एक भयानक जोर से धमाके ने जहाज के ऊपरी हिस्से को हिला दिया। ट्रमेंडियस एक्सप्लोजन मीन्स लिख लेना खतरनाक धमाका हुआ, और सुक मानी हिल गया, डेक मानी जहाज के ऊपर का हिस्सा। यानी तभी एक जोर से भयानक धमाके की आवाज से जहाज के ऊपर के हिस्से को हिला दिया। And a torrent of green and white water broke over the sea, जहाज के ऊपर हरे और सफेद पानी की भयानक बौछारें टूट पड़ी। Torrent of green, torrent means बौछारें, ग्रीन मानी हरे, वाइट मानी सफेद, water broke over the ship का मतलब जहाज के ऊपर। तो जहाज के ऊपर हरे और सफेद पानी की भयानक बौछारें टूट पड़ी। And sinking below the waves, और जहाज है वो इन लहर के अंदर डूबने लगा। सिंकिंग मानी डूबना, वेव्स मानी लहरों के अंदर। आई एक्सेप्टेड, ऊपर लाइन रह गई, sorry. My head smashed into the wheel, यानी जब ये लहरें जहाज के ऊपर आई तो my head smashed into the wheel, मेरा सर है वो टकराया पहिए, जो व्हील होता है, व्हील मीन्स लिख लेना स्टेयरिंग, जो जहाज को चलाने के लिए। I was aware of flying overboard, और मुझे एहसास हुआ कि मैं जहाज के बाहर तेजी से गिर रहा हूँ। तो I was aware, aware मानी मुझे पता चला कि फ्लाइंग ओवरबोर्ड, कि मैं जहाज से नीचे गिर रहा हूँ, और सिंकिंग बिलो the waves, और जैसे लहरों के नीचे डूब रहा हूँ। तो ये बीच में एक लाइन है वो मिस्टेक से छूट गई थी कि मेरा सर जहाज के स्टेयरिंग से टकराया तो मुझे पता चला कि जैसे मैं लहर के साथ बाहर जा रहा हूँ जहाज से और लहर के नीचे डूब रहा हूँ। I accepted my approaching death, और मैंने अपनी आ रही मौत को स्वीकार कर लिया। एक्सेप्टेड मीन्स स्वीकार कर लेना, अप्रोचिंग डेथ मानी जो मौत नज़दीक आ रही थी। And as I was losing consciousness, और जब मैं अपनी चेतना खो रहा था, चेतना मीन्स होश हवास। I felt quite peaceful, तब मैंने बड़ा शांत महसूस किया अपनी माइंड में। तो इस प्रकार वो लहरों का खतरनाक रूप से सामना करता है।
जहाज़ का पिछला हिस्सा है उससे वो लहर है वो आकर टकराई, तो काफ़ी मुश्किल में फंस गया था वो जो जहाज़ संचालक था। तो thank you for watching the video. Next किस प्रकार हम देखेंगे कि वो इस लहर से किस प्रकार अपने जहाज़ को सुरक्षित बचा कर ले जाता है। तो ये एक एडवेंचर की कहानी है। और जो ऐसे समुद्र यात्रा करते हैं, कई बार हम जैसे पढ़ते हैं कोई स्टोरी हिमालय की एवरेस्ट चोटी पे चढ़ने वाले, ये भय को मन से निकाल कर चलते हैं। तो ये राइटर भी जब समुद्र का चक्कर लगाने गया पूरे विश्व का, तो अपने मन से भय को निकाल कर गया। तो नेक्स्ट वीडियो में इस चैप्टर का शेष पार्ट हम फिर पढ़ेंगे। Stay home, stay safe due to COVID nineteen. Thank you.